महाराष्ट्र के रायगढ़ में 5 मंजिला इमारत को गिरे 36 घंटे से अधिक समय बीत चुका है, लेकिन रेस्क्यू ऑपरेशन अभी भी जारी है। देर रात एक महिला को जिंदा बाहर निकाला गया। यह महिला 26 घंटे से मलबे के नीचे फंसी थी। बताया जा रहा है कि एनडीआरएफ की टीम ने मंगलवार रात 10 बजे महिला को बाहर निकाला। जानकारी के मुताबिक महिला का नाम मेहुरनिशा अब्दुल हमदी काजी है। उन्हें देर रात 10 बजे एनडीआरएफ की रेस्क्यू टीम ने जिंदा बाहर निकाला। इसके बाद उन्हें आनन फानन में अस्पताल में भर्ती किया गया। अभी उनकी हालत स्थिर है। इस हादसे में अब तक 15 लोगों की मौत हो चुकी है, जिसमें 8 महिलाएं शामिल हैं। रायगढ़ जिले के महाड़ इलाके में सोमवार को तालाब के किनारे बनी एक 5 मंजिला इमारत गिर गई थी। तारिक बिल्डिंग नामक इस इमारत के मलबे से अब तक 15 लाशें निकाली जा चुकी हैं। इसमें 7 पुरुष और 8 महिलाएं शामिल हैं। इस इमारत में 40 फ्लैट थे, जिसमें 84 लोगों के रहने की बात कही जा रही थी। रायगढ़ की जिलाधिकारी निधि चौधरी ने बताया कि बिल्डिंग का निर्माण साल 2013 में पूरा हुआ था। साल 2013 में ही बिल्डिंग का निर्माण पूर्ण होने का सर्टिफिकेट दिया गया था। उन्होंने इमारत के गिरने के पीछे जर्जर हालत को वजह बताया। जिलाधिकारी ने कहा था कि इस हादसे के लिए जिम्मेदार लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। Bureau report, IPN.